गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. मैं बात करूंगा आज नेचुरल सब एपेटाइट सप्रेसेंट्स के बारे में, यानी वो क्या नेचुरल चीजें हैं जिससे आपकी भूख कम रहे, आपका पेट ज्यादा देर तक भरा भरा महसूस हो और ताकि आप ओवर ईटिंग ना करने पाए। तो क्या नेचुरल एपेटाइट सप्रेसेंट्स हैं, इनके बारे में बात करूंगा मैं। नाउ इस सच्चाई को देखिए जरा। जो भी व्यक्ति मोटा होता है या जो भी पर्सन मोटा होता है, ये बिल्कुल नेचुरल है कि उसकी जो एपेटाइट है या भूख है वो हमेशा ज्यादा होती है। उसका जो इंक्लिनेशन है वो हमेशा ज्यादा ऑयली फूड फूड या ज्यादा मीठी चीजें खाने की तरफ ज्यादा होता है। इसका मतलब यह है कि ओबेसिटी जब भी होगी तो एपेटाइट ज्यादा होगी और जो इंक्लिनेशन है वो फैटी फूड की तरफ ज्यादा होगा, और ये चक्रव्यूह है जो वजन बढ़ाने के लिए जिम्मेदार है। ये बिल्कुल बात सही है। इसका मतलब भूख ज्यादा, फैटी फूड का इंटेक ज्यादा and weight gain, this is a vicious circle जो टूट पाता नहीं है। नाउ इस सर्कल को कैसे तोड़ा जाए? उसको तोड़ने के लिए जो नेचुरल एपेटाइट सप्रेसेंट्स हैं उनको आपको ठीक से समझने की जरूरत है, और शायद इसके लिए आपको किसी रजिस्टर्ड डाइटिशियन से बात भी करने की जरूरत है। नाउ आपके जो फूड्स हैं इन या आपकी जो हेल्दी हैबिट्स हैं, इनमें कुछ ऐसा है जो आपको हेल्प कर सकती हैं। ये आपको हेल्प कर सकती हैं ताकि आपके खाने की थैली या पेट लंबे समय तक भरा हुआ महसूस हो। अगर ये लंबे समय तक भरा हुआ महसूस होगा तो आपको क्रेविंग नहीं होगी, और बार-बार आपको क्रेविंग नहीं होगी तो आप ओवर ईट नहीं करेंगे। नंबर वन पर आते हैं फूड्स जिनमें प्रोटीन ज्यादा है और जिनमें फाइबर ज्यादा है। देखिए, जब भी आप मीठी चीजें लेते हैं, स्वीट्स लेते हैं, तो बहुत तेजी से आपके खाने की थैली इंटेस्टाइन से खत्म हो जाती है। अगर आप इन्हें ज्यादा खाएंगे तो आपको भूख बार-बार लगेगी। जो लीन प्रोटीन होते हैं और फाइबर होते हैं वो हमेशा डाइजेस्ट होने के लिए ज्यादा टाइम लेते हैं, और डाइजेस्ट होने के लिए ज्यादा टाइम लेंगे तो आप ओवर ईट नहीं करेंगे। चाहे आपने चिकन खाया, चाहे आपने फिश खाई, चाहे आपने सोयाबीन खाया, चाहे आपने बीन्स खाए, चाहे आपने स्ट्रॉबेरी खाई, बनाना खाया, ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको लंबे समय तक फुलनेस की फीलिंग रहती देती हैं, तो आप ओवर ईट नहीं कर पाते। That's number one. इन चीजों को पहचानिए, इनको यूज करिए, खाइए। नंबर दो पर आते हैं पानी। जो पानी है अगर आप ठीक मात्रा में पीते हैं तो सबसे हेल्दीएस्ट हैबिट है। वाटर जीरो कैलोरी है, वाटर, वाटर आपकी बॉडी के लिए इसेंशियल है। आप जो पानी पीते हैं वो आपके खाने की थैली में स्पेस ले लेता है और स्पेस को फिलअप कर देता है, तो नेचुरली जो एपेटाइट है या भूख है वो नीचे की तरफ आती है। इन ये बात सही है कि कभी-कभी भूख और प्यास एक दूसरे से कंफ्यूज करती हैं, इसलिए पानी पीना आपको हमेशा हेल्प करता है, इसलिए पानी को बढ़ाइए। तो नंबर वन पर आया प्रोटीन, नंबर दो पर आए फाइबर, और आपने पानी पिया, इससे आपको मदद मिलेगी।
Now number तीन पर देखिए कि वार्म बेवरेजेस आपको कैसे मदद करते हैं। आपको आदत है आइस कोल्ड बेवरेजेस, जैसे I mean cold coffee की है, आइसक्रीम की है, जब आप इन चीजों को लेते हैं तो ये आपको मदद नहीं करती हैं, लेकिन जब आप हॉट ड्रिंक्स लेते हैं ये आपको मदद करती हैं। आप हॉट लिक्विड्स लेते हैं, सूप्स लेते हैं, एक्चुअली जब ये लेते हैं तो रिसर्च ऐसा मानती है कि कुछ डिग्री के खाने की जो थैली है उसमें एक्सपेंशन होता है। जब खाने की जो थैली है उसमें एक्सपेंशन होगा तो जो भूख है, एपेटाइट है, वो नीचे की तरफ आएगी। जैसे कॉफी आप पीते हैं तो ये आपकी मेटाबॉलिक रेट को भी बढ़ाती है, इन आपकी एपेटाइट को सप्रेस भी करती है। तो जो coffee in green tea in particular है, आप इस्तेमाल करिए, लेकिन उसमें शुगर मत डालिए, मिल्क मत डालिए, क्रीम मत डालिए। और इनको जो ना ऑन एन एवरेज जो कॉफी है वो 400 मिलीग्राम पर आप लिमिट करके रखिए, ये आपको हेल्प करेगी। इसका मतलब यह है कि जो वार्म बेवरेजेस हैं वो कोल्ड की तुलना में आपको ज्यादा मदद करेंगे भूख को कम रखने में। तो प्रोटीन हो गए, फाइबर हो गए, पानी हो गया एंड वार्म बेवरेजेस हो गए। Now look at the late night eating. अगर आप लेट नाइट खाना खाते हैं उसको ध्यान से देखिए, आप क्या खाते हैं वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप कब खाते हैं वो इक्वली इंपॉर्टेंट है। जो इंटरमिटेंट फास्टिंग है वो इसी प्रिंसिपल कर, पर काम करती है कि अगर आपको वेट लूज करना है तो it's very important कि लेट नाइट जो ईटिंग है उसको बंद किया जाए। अगर आप अपने मील टाइम को चेंज करते हैं, हैबिट बदलते हैं, ये आपको मदद करती है, आपको हेल्प करती है, इसका रिवार्ड आपको मिलेगा। अगर आप डिनर अर्ली लेते हैं by six o'clock, seven o'clock and आप जो है नींद I mean जाते हैं and you give sufficient time between meal and the onset of sleep, तो आपका जो वजन है वो नीचे की तरफ रहता है। तो जो लेट नाइट ईटिंग है उसको आपको बंद करने की जरूरत है। तो इतनी चीजों के अलावा ये हैबिट अगर आप डाल लें तो आपकी एपेटाइट नीचे रहेगी, वजन आपका बैलेंस रहेगा। Look at the exercise. आप समझते हैं कि एक्सरसाइज करेंगे तो भूख ज्यादा लगेगी, ये कॉन्ट्ररी है इन the sense कि आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी बॉडी में एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं। जो एंडोर्फिन्स होते हैं वो आपकी बॉडी के अंदर स्ट्रेस को रिड्यूस करते हैं और आपके मूड को बेटर करते हैं, आपका मोटिवेशन का जो लेवल है उसको इंप्रूव करते हैं, आपकी इंसाइट को बेटर करते हैं। नाउ जब भी आपको स्ट्रेस ज्यादा होगी तो स्ट्रेस ईटिंग होती है। तो जो एक्सरसाइज आप जब ज्यादा करते हैं तो जो आपके हंगर हार्मोन्स हैं वो भी सप्रेस होते हैं, जो आपका कॉर्टिसोल है वो भी नीचे आता है, जो एंडोर्फिन्स हैं वो स्ट्रेस को भी नीचे करते हैं। तो ओवरऑल आपका मूड अगर और मोटिवेशन ठीक रहेगा तो आप जो ओवर ईटिंग है, अननेसेसरी ईटिंग है, हाई फूड खाने की जो हैबिट है उससे आप दूर रहेंगे। नो एक्सरसाइज आपको रोज करनी चाहिए या अप्रोक्सीमेटली 150 मिनट्स पर वीक करनी चाहिए, और काफी पानी पिए, ताकि जो आई मीन हाइड्रेशन है वो आपका बेटर रहे। Now look at the sleep. Science ऐसा मानती है कि अगर आप कम सोते हैं तो आपका स्ट्रेस का लेवल ऊपर की तरफ जाता है। स्ट्रेस का लेवल ऊपर की तरफ जाएगा तो भूख ऊपर की तरफ जाएगी, और अगर भूख ऊपर की तरफ जाएगी आप ओवर ईटिंग करेंगे, high I mean calorie food खाएंगे, वेट आपका ऊपर की तरफ जाएगा। तो इसलिए जो स्लीप है is important, adequate sleep is important around seven to nine hours. तो हैबिट्स में से एक्सरसाइज, हैबिट्स में से sleep, these are two very important. तो ये तीन आपकी आदतें हो गई कि लेट नाइट आपने खाना बंद किया, आपने रोज एक्सरसाइज का सिस्टम बनाया और आपने अपनी नींद को इंप्रूव किया। ये चीजें आपको मदद करेंगी। नाउ जो एपेटाइट सप्रेसेंट्स बहुत सारे मार्केट में मिलते हैं, जो हर्बल रेमेडीज के नाम से बिकते हैं, उनसे आपको दूर रहने की जरूरत है। मोस्ट कॉमनली जो बिकते हैं वो ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट बिकते हैं, फेनुग्रीक के एक्सट्रैक्ट बिकते हैं, बर्बरीन एक्सट्रैक्ट्स बिकते हैं, क्रोमियम एक्सट्रैक्ट्स बिकते हैं। ये सब उस तरह की चीजें हैं। ये क्या फायदा करती हैं, क्या नुकसान करती हैं, कोई रिसर्च नहीं है, कोई फाइनल आई मीन आंसर नहीं है। इसलिए जो भी हर्बल रेमेडीज सो फार होती हैं उनसे आपको बचने की जरूरत है। इसका मतलब यह है कि अगर आपकी diet हेल्दी रहे, आपकी हैबिट्स हेल्दी रहे, तो आपकी जो एपेटाइट है वो बैलेंस्ड रहेगी। अगर ये बैलेंस्ड रहेगी आपकी एपेटाइट तो आपका जो वेट है वो हेल्दी रेंज में मेंटेन रहेगा। आप समझते हैं कि इस बारे में आपको और ज्यादा जानकारी चाहिए तो आपको अपने रजिस्टर्ड डाइटिशियन से बात करने की जरूरत है। तो ये नेचुरल सप्रेसेंट माने जाते हैं एपेटाइट के। ये कुछ खाने की चीजें जो मैंने आपके सामने रखी, जो आपके जो ना हैबिट्स हैं उसकी बातें आपके सामने रखी। अगर इन दोनों चीजों को समझने में कि खाने में क्या परिवर्तन करें, खाने के टाइम में क्या परिवर्तन करें, आप लाइफस्टाइल में क्या चीजें इनकॉर्पोरेट करें, इनसे आपकी एपेटाइट कैसे बैलेंस होगी, इसको समझने में ये वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.